वेल Hello Everyone, कैसे हैं आप लोग? सो, आज के इस वीडियो में हम Detailed Review करने के लिए जा रहे हैं boAt Rockerz 205v2 Wireless Neckband का। इसे मैंने अमेजॉन से परचेस किया है 1392 के प्राइस पॉइंट पे। अजीब है ना, 1392, जी हाँ, इसी प्राइस पॉइंट पे परचेस किया है और इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने टेस्टिंग कंप्लीट कर ली है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर इसके क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं और ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा या फिर नहीं रहेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक सबसे इंपॉर्टेंट कंफ्यूजन जो है वो आप लोगों की मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये वाला जो नेकबैंड है ना, ये अमेजॉन पे अलग मॉडल नाम से बिक रहा है और फ्लिपकार्ट पे अलग मॉडल नेम से जो है ये बिक रहा है। अमेजॉन पे आप देखेंगे तो ये रॉकर्स 205 V2 के नाम से बिक रहा है, जबकि फ्लिपकार्ट पे आपको रॉकर्स 265 V2 के नाम से बिक रहा है। अब मैं यहाँ पे आपको एक, एक दो चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इन दोनों का जो है ना आप फिजिकल ओवरव्यू देखेंगे ना तो ऑलमोस्ट सबका सेम है। यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी सेम मिलेगी आपको, कलर जो वेरिएंट मिलता है वो भी सेम मिलेगा आपको, डिजाइन ऑलमोस्ट सेम मिलेगा, बिल्ड क्वालिटी आपको ऑलमोस्ट सेम मिलेगी। तो फिजिकल जो इसका ओवरव्यू है ऑलमोस्ट दोनों का सेम है। वहीं पर अगर आप ऑन पेपर स्पेसिफिकेशंस देखेंगे ना वो भी ऑलमोस्ट आपको इन दोनों का सेम देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे सिर्फ दो आपको यहाँ पे मेजर डिफरेंस मिलेगा 205 V2 और 265 V2 के अंदर में। पहला ये कि इनका जो सॉफ्टवेयर है यानी कि ब्लूटूथ प्रोफाइल जो है वो अलग-अलग है। 205 V2 जब आप देखेंगे मोबाइल में ऑन करेंगे तो ये आपको 205 V2 दिखाएगा, जबकि 265 V2 जो है वो आपको 265 V2 दिखाएगा। तो यहाँ पे एक ये डिफरेंस हो गया। दूसरा जो मेजर डिफरेंस आता है वो आता है आपका ईयरबड्स का। जो मैग्नेटिक ईयरबड्स है ना वो 265 V2 के अंदर में जो मैग्नेट्स यूज करेंगे वो प्रॉपर आपका फंक्शनल है, यानी कि इसके मैग्नेट से जो है ना आप म्यूजिक को प्ले पॉज कर सकते हैं और क्या कॉल्स को रिसीव रिजेक्ट कर सकते हैं, इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। बल बट ये 205 V2 जो है इसके मैग्नेट से कुछ नहीं होता, सिर्फ ये सेफ्टी पर्पज से इसको दिया गया है। तो यहाँ पे ये दो मेजर डिफरेंस है, बाकी हर एक चीज आपको दोनों के अंदर में सेम मिल जाएगा। तो ये कंफ्यूजन दूर। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसके बॉक्स के अंदर में क्या-क्या कंटेंट आपको मिल जाते हैं। तो बॉक्स के अंदर में सामने की साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको रॉकर्स 205 V2 की ब्रांडिंग मिलेगी, साथ में काफी बड़ी फोटोग्राफ्स इस नेकबैंड का आपको देखने को मिल जाता है। बैक साइड में देखेंगे तो यहाँ पे इस नेकबैंड के जितने भी मेजर फीचर्स वगैरह हैं, स्पेसिफिकेशंस हैं, वो सारे के सारे स्पेसिफिकेशन आपको जो है वो टोटल यहाँ पे मेंशन किया गया है। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको एक 1 ईयर की वारंटी कार्ड इसमें देखने को मिल जाता है। एक आपको यहाँ पे यूजर गाइड मिलेगा जिसमें सारे इंस्ट्रक्शंस दिए गए किस तरीके से आप इस नेकबैंड को जो है वो ऑपरेट कर सकते हैं। एक आपको एक्स्ट्रा पेपर वर्क यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। दो एक्स्ट्रा पेयर ऑफ सिलिकॉन के ईयर टिप्स आपको प्रोवाइड कराए गए। एक आपको जो है USB type C charging cable देखने को मिल जाता है और फाइनली आपको आपका main device boAt Rockerz 205 V2 यहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों। अब सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसके मेजर पॉइंट के बारे में जो आता है इसका ऑडियो का परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे आपको 10 mm के डायनेमिक ड्राइवर का इसके अंदर में इस्तेमाल किया गया है और यहाँ पे आपको जो है ना डुअल इक्वलाइजर का भी मोड मिल जाता है। एक आता है आपका बैलेंस मोड और दूसरा आता है आपका बेस बूस्ट मोड। दोनों मोड के अंदर में काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने इसकी टेस्टिंग करी है और सबसे पहले मैं आपको बताता हूं मेरा फेवरेट वाला कौन सा मोड है। तो ये आता है आपका बैलेंस मोड। अगर मैं बैलेंस मोड में इसकी जो है बेस की बात करूं, वो काफ़ी हद तक यहाँ पे आपको पंची, काफ़ी ज़्यादा रिच और काफ़ी ज़्यादा बैलेंस यहाँ पे बेस सुनने को मिल जाता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। इसका जो बैलेंस मोड का जो बेस है ना, वो एक ऑडियो फाइल टाइप के जो बंदे होते हैं ना, उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। वहीं पर अगर मैं इसके वोकल्स और ट्रिबल्स की सेपरेशन की बात करूँ, वो भी काफ़ी हद तक यहाँ पे बैलेंस किया गया है। इसका जो वोकल्स है वो काफ़ी ज़्यादा क्लीन आपको सुनने को मिल जाता है। वहीं पे इसका जो ट्रिबल है यानी कि जो हायर फ्रीक्वेंसीज है उसको काफ़ी अच्छी तरीके से ये ट्विन अप किया गया है। तो यहाँ पे इसका जो बैलेंस मोड है वो एक ऑडियो फाइल टाइप के बंदे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, एक नॉर्मल यूजर को, कैजुअल यूजर को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। वहीं पे अगर मैं बेस बूस्ट मोड की बात करूं तो यहाँ पे जो इसका बेस है ना, उसको थोड़ा सा बूस्ट अप कर दिया गया है, जिसकी वजह से इसका जो बेस है वो थोड़ा सा थम्पी ज़्यादा हो गया है, थोड़ा डीपनेस इसके बेस में ज़्यादा आ गया है, जिसकी वजह से मुझे ऐसा फील हुआ कि इसका बेस जो है थोड़ा सा मडी लग रहा है बेस बूस्ट मोड के अंदर में। ओवरऑल इसका जो बेस बूस्ट मोड है वो एक जो आपका बेस हेड टाइप के जो लोग होते हैं ना, उनको ज़्यादा पसंद आएगा। बट मेरे टाइप के लोग जो ऑडियो फाइल टाइप के लोग होते हैं ना, उनको इसका बैलेंस मोड जो है वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री होगा, काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई करता है दोस्तों। तो यहाँ पे इसको अगर मैं ऑडियो में रेटिंग देना चाहूँ तो 10 में से 8.5 स्टार दूंगा ऑडियो के अंदर में, जो कि मुझे लगता है कि इस प्राइस पॉइंट पे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके कनेक्टिविटी के बारे में। तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.0 का इस्तेमाल किया गया है इसके अंदर में। आपके नेक बैंड और स्मार्टफोन के बीच में कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं, यानी कि लाइन ऑफ साइट प्रॉपर है, तो ये आपको लगभग 17 मीटर तक का रेंज प्रोवाइड कराता है। उसके बाद में कट ऑफ होना स्टार्ट हो जाता है। वहीं पे अगर आपके नेक बैंड और स्मार्टफोन के बीच में कोई भी डिस्टर्बेंस है, कंक्रीट की वॉल, विंडो, दरवाजे, तो ये आपको लगभग 7 टू 8 मीटर तक का रेंज प्रोवाइड कराता है। उसके बाद में कट ऑफ होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे इसकी जो कनेक्टिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है और काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी आपको मिल जाती है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों इसके वाटर सर्टिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे आपको I P x five की वाटर सर्टिफिकेशन इसके अंदर में मिल जाती है। अब यहाँ पे मुझे एक डाउट हो रहा था जब मैं इसकी टेस्टिंग कर रहा था, पानी वगैरह डाल रहा था, कि इसका जो राइट हैंड साइड जहाँ पे कंट्रोल्स है वहीं पे आप देखेंगे तो आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि पूरी तरीके से जो है ना ओपन है, यहाँ पे आपको कोई कवर नहीं मिलता। तो मुझे ऐसा लगा कि कहीं पानी डालूंगा तो कहीं जो है पानी से कोई दिक्कत ना हो जाए, बट जो पॉइंट है ना इसका वो नीचे एक साइड है, जिसकी वजह से पानी जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो मैंने जब इसके ऊपर मैं काफ़ी अच्छी तरीके से पानी वगैरह डाला है, उसके बाद में जो है इसकी टेस्टिंग मैंने करी थी, काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा था। तो यहाँ पे आपको वाटर सर्टिफिकेशन मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके Microphone के Performance के बारे में। तो यहाँ पे आप राइट हैंड साइड नेकबैंड पे राइट हैंड साइड में जहाँ पे कंट्रोल्स दिया गया उसी के नीचे में आपको जो है एक छोटा सा Microphone मिलता है और मैं आपको रियल वर्ल्ड में सुनाता हूं कि इसका Microphone कैसा परफॉर्म करता है दोस्तों।
सो गाइस, इस वक्त जो आप आवाज सुन रहे हैं वो boat rockerz 205 v2 के इंटरनल Microphone से रिकॉर्ड हो रहा है और साफ साफ देख सकते हैं कि मैं इसे आउटडोर कंडीशन में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हालांकि यहाँ पे काफी ज्यादा क्राउड नहीं है क्योंकि इसे मैं अपने टेरेस के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बट हाँ यहाँ पे काफी तेज जो है वो विंड चल रही है, तो बैकग्राउंड में आप सुनने की कोशिश कीजिएगा कि विंड की नॉइज आपको आ रही है या नहीं आ रही। साथ में एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगा कि ये जो आप आवाज सुन रहे हैं, ये आवाज सामने वाला बंदा जिससे आप फोन कॉल पे बात कर रहे होंगे उस बंदे को इस ईयरफोन के Microphone से ऐसी आवाज सुनाई देगी दोस्तों।
सो, अब बात करते हैं दोस्तों इसके लुक्स और डिजाइन के बारे में। यहाँ पे कंपनी ने मार्केट में इसको तीन कलर वेरिएंट में लॉन्च किया है। एक आता है आपका ब्लैक एंड ब्लू कलर, दूसरा आ जाता है आपका ब्लैक एंड रेड कलर और तीसरा आता है आपका ब्लैक एंड ऑरेंज कलर, जिसे मैंने ऑर्डर देके मंगाया। और यहाँ पे अगर मैं कलर कोटिंग की बात करूं तो पूरे नेकबैंड पे आपको मैट कलर कोटिंग का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे आपको डुअल टोन कलर कॉम्बिनेशन का यूज किया गया है, जिसकी वजह से इसे जब आप अपने गले में पहनते हैं या फिर कानों में डालते हैं तो ये काफी ज्यादा अट्रैक्टिव सा लुक आपको ये प्रोवाइड कराता है। वहीं पे अगर मैं डिजाइन की बात करूं तो यहाँ पे आपको typical behind the neck band वाला आपको डिजाइन देखने को मिल जाता है। नेक बैंड पे राइट हैंड साइड में आपको सारे कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। उसी के नीचे में आपको एक USB type C charging port मिलेगा इस नेक बैंड को चार्ज करने के लिए। लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको बोट की ब्रांडिंग करी गई है। वहीं पे ईयरबड्स पे ऊपर की साइड से आपको दोनों ईयरबड पे बोट का लोगो भी यहाँ पे प्रिंट किया गया है दोस्तों। यहाँ पे लुक वाइज और डिजाइन वाइज मुझे काफी हद तक ये पसंद आया है दोस्तों। वहीं पे अब बात करते हैं इसके जो है वो बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे पूरा का पूरा जो नेक बैंड है ना वो आपको टोटली प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पे जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा चीप नहीं दिया गया है, ठीक ठाक प्लास्टिक की क्वालिटी मिलती है। इसका जो नेक बैंड है वो किसी टाइप का फ्लेक्सिबल प्लास्टिक का यूज किया गया है, जिसकी वजह से ये फोल्ड हो जाता है और इसलिए आप इसे कैरी करके कहीं लेके जा सकते हैं, आ सकते हैं। इसका जो कंट्रोल सिस्टम दिया गया है वहाँ पे जो बटन्स हैं वो वॉबल भी नहीं कर रहे हैं, तो काफ़ी ठीक ठाक आपको बटन मिल जाता है। इसका जो वायर है वो काफ़ी थिक वायर आपको ये देखने को मिलता है, जो कि मुझे लगता है कि काफ़ी लॉन्ग पीरियड तक आपके साथ रहेगा। वहीं पे अगर मैं इस ईयरबड की बात करूं तो ईयरबड जो है लुक वाइज फील वाइज जो है ये आपको मेटल टाइप का फील कराएगा, बट ये एक्चुअली है टोटली आपका जो है वो प्लास्टिक। तो यहाँ पे लुक और फिनिश ऐसा दिया गया कि ये आपको मेटल फील कराता है, बट फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है ईयरबड की। मुझे जो है इसकी बिल्ड क्वालिटी, इसके प्राइसिंग को देखते हुए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके कंफर्ट और ग्रिप के बारे में। तो यहाँ पे आपको पता ही है कि कंफर्ट और ग्रिप टोटली डिपेंड करता है अलग-अलग लोगों के ईयर शेप, साइज, डिजाइन के ऊपर में। साथ में काफी हद तक डिपेंड ये भी करता है कि जो कंपनियां ईयर टिप्स प्रोवाइड कराती है तो वो कौन सा आपको फिट बैठा है। तो यहाँ पे मेरे केस में मैंने मीडियम वाला ईयर टिप यूज किया और मैंने इसको कंटिन्यूसली पाँच साढ़े पाँच घंटे भी इसको इस्तेमाल किया। मेरे यूजेज में, कंटिन्यूसली यूजेज में मुझे कहीं से भी ऐसा फील नहीं हुआ कि ये मेरे कानों में हीट जनरेट कर रहा है या फिर यूज करने के बाद में ये पेन करा रहा था, तो ऐसा कुछ भी नहीं था, मुझे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल था। और यहाँ पे ग्रिप भी काफ़ी अच्छी तरीके से इसने मुझे प्रोवाइड कराया। कितना भी आप सर को मूवमेंट वगैरह कर लीजिए, आपके कानों से ये ग्रिप लूज नहीं करता। मेरे टेस्टिंग में, मेरे केस में तो ऐसा ही था दोस्तों। अदरवाइज हो सकता है कि आपको उतना बेटर ग्रिप ना आए या फिर मुझसे भी ज़्यादा बेटर आपको ग्रिप आ सकता है, तो ये डिपेंड्स करता है दोस्तों। तो यहाँ पे ग्रिप और कंफर्ट मेरे केस में काफ़ी अच्छा था। वहीं पे अगर काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रिप प्रोवाइड कराता है तो ये आपका जो ना काफ़ी हद तक एम्बिएंट का जो नॉइज़ है उसको भी ये काफ़ी हद तक ब्लॉक कर देता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बैटरी के Performance के बारे में। तो यहाँ पे आपको 200 मिली एम्पियर की बैटरी का इस्तेमाल किया गया है इसके अंदर में, और कंपनी का ये कहना है कि ये एक बार फुल चार्ज होने के बाद जो है ये आपको लगभग अप टू 20 आवर्स का म्यूजिक प्ले टाइम देता है। बट मेरे टेस्टिंग में मैंने जब इसको पूरी तरीके से चार्ज किया है उसके बाद में 100% वॉल्यूम लेवल पे जब मैंने इसको कंटिन्यूसली म्यूजिक प्ले किया और सुना तो इसने मुझे 10 घंटे 40 मिनट का म्यूजिक प्ले टाइम दिया है, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि जब आप इसको 70 या 75% वॉल्यूम लेवल पे सुनेंगे तो ये आपको लगभग 14 से साढ़े चौदह घंटे तक का जो है ना म्यूजिक प्ले टाइम दे देगा। तो यहाँ पे बैटरी बैकअप उतना तो नहीं है, मे भी हो सकता है कि कंपनी 50% पे टेस्ट करती हो, बट एक नॉर्मल यूजर तो कम से कम 70 या 80% वॉल्यूम लेवल पे तो सुनता ही है। तो यहाँ पे आपको चौदह साढ़े चौदह घंटे का जो है ना बैकअप मिल जाएगा। तो यहाँ पे बैटरी बैकअप ओके मिल जाता है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके गेमिंग के Performance के बारे में। तो यहाँ पे आपको मैं चलिए रियल वर्ल्ड में सुनाता हूँ, दिखाता हूँ कि इसका गेमिंग में कैसा परफॉर्म ये करता है दोस्तों।
It's too close. Fight harder. Heads up, team. Enemy UAV spotted. We've taken the lead. Enemy contact. We tied for the lead. We've taken the lead. Enemy contact.
So guys, ये थी इसकी गेमिंग की Performance. मैं आपको साफ-साफ बताऊं तो जो नेट ओरिएंटेड गेम्स है उसमें आपको साफ-साफ पता चलेगा कि इसके ऑडियो और वीडियो में डिले आपको पता चल जाता है। बट हाँ, काफ़ी ज़्यादा मामूली है, बहुत ज़्यादा डिले आपको नहीं है यहाँ पे। बट हाँ, अगर आप यूट्यूब पे या फिर अमेजॉन प्राइम पे या फिर नेटफ्लिक्स पे इस टाइप के वीडियो प्लेटफॉर्म पे कोई वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी डिले का पता नहीं चलेगा। काफ़ी अच्छी तरीके से ये काम कर रहा था दोस्तों। अब बात करते हैं इसके कंट्रोल्स के बारे में। तो यहाँ पे आपको नेक बैंड में राइट हैंड साइड में सारा कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाता है।
एक बटन आपको मिलेगा ड्यूल इक्वलाइजर का, जिससे आप बेस बूस्ट मोड में जा सकते हैं और नॉर्मल और बैलेंस मोड में आ सकते हैं। वहीं पे आपको जो है ना वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज का बटन मिलेगा, जिसके थ्रू वॉल्यूम को बढ़ा और कम कर सकते हैं। इसी के थ्रू आप सॉन्ग्स को जो है ना आगे या फिर पीछे जंप करा सकते हैं। एक आपको मल्टी फंक्शन बटन मिलेगा, जिसके थ्रू आप इसे जो है ना ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। इसी के थ्रू जो है सॉन्ग्स को प्ले और पॉज कर सकते हैं। इसी के थ्रू आप वॉइस या फिर गूगल असिस्टेंट को एक्टिवेट कर सकते हैं या फिर फ़ोन कॉल को रिसीव, रिजेक्ट या डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे कंट्रोल जो है काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा था, कोई इशू यहाँ पे मुझे दिखाई नहीं दिया दोस्तों। अब तीन चार चीज़ें मैं आपको और बताना चाहूँगा। पहला वो ये कि ये जो है नेकबैंड आपका डुअल पेयरिंग को सपोर्ट करता है, यानी कि आप एक ही टाइम में दो अलग-अलग डिवाइस के साथ में इसको पेयर करके आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर आपको इसके अंदर में मिल जाता है। बट तीन यहाँ पे मुझे कॉन्स भी इसके अंदर देखने को मिलेंगे। पहला तो ये कि भाई इसका जो चार्जिंग पोर्ट है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, उस पर कोई कवर यहाँ पे नहीं दिया गया, पूरी तरीके से नेकेड है, तो पानी वानी जाने के, डस्ट जाने के चांसेस आपको बन जाते हैं। दूसरा, इसका जो ईयरबड है ये मैग्नेटिक है। हाँ ये मैग्नेटिक है बट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको मैग्नेट मिल गया है, बट इसका जो ना आपको कोई प्रैक्टिकल यूज नहीं है। हाँ सेफ्टी के लिए ठीक है कि आपने गले में डाला तो ये सेफ्ट आपका हो जाता है, कराता है आपको, बट जो boat Rockerz 265 V2 Flipkart पे है उसके अंदर में जो मैग्नेट है, ईयरबड में जो मैग्नेट है वो प्रॉपर फंक्शनल है, ये वाला फंक्शन नहीं है। उसमें जो है आप उसको वीडियो को प्ले पॉज कर सकते हैं या फिर फ़ोन कॉल को रिसीव रिजेक्ट कर सकते हैं, ऑन ऑफ कर सकते हैं, बट इससे जो है आप उसे जो है ना कुछ भी ऐसा कुछ नहीं कर सकते दोस्तों। तो पहला कौन ये है। दूसरा, आपका जो है ना कॉल आता है कोई तो ये आपका वाइब्रेट भी नहीं करता, तो यहाँ पे आपको वाइब्रेशन वाला जो है ना फंक्शन आपको देखने को नहीं मिलता दोस्तों। तो यहाँ पे एक दो कौन सा आपको इसके अंदर में ये देखने को मिल जाता है। Final verdicts, it's a value for money और नॉट. तो यहाँ पे दोस्तों देखिए 1392 के प्राइस पॉइंट पे, ऑलमोस्ट 1400 के प्राइस पॉइंट पे मुझे ऐसा लगता है कि इसके अंदर में आपको काफ़ी कुछ अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको लुक काफ़ी अच्छा मिलता है, इसके प्राइसिंग को देखते हुए इसकी बिल्ड क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है, इसका जो कनेक्टिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको मिल जाता है। वहीं पे I P x five की वाटर सर्टिफिकेशन मिल जाती है। Microphone जो है इंडोर में काफ़ी अच्छे से काम करता है, आउटडोर में जो है हल्का सा नॉइज़ जरूर क्रिएट करता है, बट आपका नेटवर्क ओके तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छे से काम करता है। वहीं पे सबसे खास बात तो ये कि भाई इसका जो ऑडियो का परफॉर्मेंस है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। इस प्राइस पॉइंट पे मुझे लगता है कि इसका ऑडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट पे ये वैल्यू फॉर मनी है, आप इसके साथ जा सकते हैं दोस्तों। तो यही था इसका Detailed Review. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोबारा मुलाकात होगी आप।